Hello and Welcome to Unnati Competition Classes इस वीडियो को सुरू करने से पहले मैं आप सभी का करना चाहूंगा बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी ने Lucent वीडियो के पार्ट वन को जो अपना प्यार दिया उसके लिए रियल दिल से आप सभी का बहुत बहुत सुकर रिया क्योंकि उस वीडियो में बहुत सारे कमेंट्स आए, काफी सारे लोगों ने अपने उत्तेजना दिखाई कि सर वीडियो जल्दी पब्लिश करो, पार्ट टू करो, पार्ट टू जब मैंने वीडियो पब्लिश करा उसके तुरन बात काफी लोग रिप्लाई आए, पार्ट थी अप्लोड करो तो इस तरह से आज हमारा कारवा बढ़ चुका है लुसेंड पार्ट स्यावन के ओर देखिए इस वीडियो में मैं डिसकस करूँगा आप से परमारावण्स के बारे में जो उसमें एक राजा थे आपके राजा भोज उनके बारे में आज हम डिसकस करेंगे उसके बाद हम चलेंगे इस बुक में चंदिल वन्स की और खुजराओ करस्थान, मंदिल और वैदराद मंदिल भी वहाँ पर काफी famous था उसके बारे में भी हम discuss करेंगे इस book में क्या-कर coverage दिया गया है और फिर हम बात करेंगे सौलंग की वंस के बारे में और सिसोधिया वंस के बारे में फिलाल इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपसे कहना चाहूँगा कि आप अपनी साथ रखें एक notebook और इस वीडियो में जो जो important fact होंगे केवल उनी के बारे में मैं आपसे discuss करूँगा और आपसे उमेद करता हूँ कि आपको ये वीडियो भी पसंद आएगा चलिए शुरू करते हैं देखिए परमारवंस से हम सुरुवात करते हैं इससे पहले के जो भी pages थे जो भी topic थे हमने वो सब complete करें आज हम इस वीडियो में शायद मद्देकाली भारत के सुरुवात कर दें वो depend करता है कि हमारे पास समय कितना बचा हुआ है देखिए परमारवंस में सबसे पहले हम बात करते हैं संस्थापक की परमारवंस का संस्थापक उपेंद्र राज था और इसकी जो राजधानी थी वो थी धारा नगरी परमारवंस का सरवादिक सक्ति साली सासत्ता राजा भोज वही राजा भोज कहां गंगुते ली एक गाना है नहीं कहां राजा भोज कहां गंगुते ली तो ये राजा भोज का जो संबंद है वो अक्चली बपाल से है तो ये जो भोज थे राजा भोज ये भोपाल से संब्द रखते थे अभी इसके बारे हम डिस्कस करेंगे देखिए आप याद रखेगा परमारवंस के संस्थापक थे उपेंद्र राज और इनकी जो कैपिटल थी वो थी धारानगरी और सबसे प्रभाव साली, सक्ति साली, सासक जो थे उनका नाम था राजा भोज राजा भोज ने भोपाल के दच्छिड में भोजपूर नामक जील का निर्माण कराया अब देखिए यहां से कोशन्स ये बनता है कि भोजपूर नामक जील किस इस्थान पर है किस स्टेट पर है इस तरह से आप से कोशन्स ये पूछ लेता है और ये अग्जाम में पूछा गया है, आपके रेलवे के एक्जाम में करे बर ये कोशन्स पूछा गया है तो इसलिए जो बच्चे railway के त्यारी कर रहे हैं उनको तो ये topic याद रखने रखना है उसाथ में लेकिन जो बच्चे SSC के त्यारी कर रहे हैं तो उनके लिए तो ये सभी लाइन काफी important है तो आप इसको note करिए और याद करिए आगे हम बात करते हैं देखिए नैस दिहचरीत के लेखक सिरी हर्थ एवं परबंद चिंतामडी के लेखक कौन थे राइटर का नाम क्या था इनके राइटर का नाम था मेरू तूंग देखे राजब्होज ने चिकिस्ता गडित एवं व्याक्रणा पर अनेक करंथ लिखे भोज करत युक्तिक कल्पतरू में वास्तू सास्तर के सांसाथ विविद विज्ञानिक यंत्रों वे उनके उप्यों का उल्लेक करा गया है अगला जो पॉइंट है वो है आपका नव सहा सांग चरित के रचेता पदम गुप्त दस रूपम के रचेता धरंजय गनिक हलाजुद इवं अमीत गती जैसे विद्ञान वाक्य पती मुझ के दरबार में रहते थे देखे ये जो पॉइंट है आपका पिलिम्स एक्जाम के पॉइंट अविस से इंपॉइंट है और खास तुर पे ये पॉइंट बनेगा आपका जिनका युपी पिलिम्स का एक्जाम है जुलाई में जो होने वाला है उनके पॉइंट अविस से काफी इंपॉइंट है तो आप इसको ये जो वक्य पती मुझ ये जो नाम है इस नाम को आप नौट करिए आगे बढ़ते हैं हम लोग कविराज की उपादी से विबोशित सासक कौन था कविराज की उपादी से जो विबोशित सासक था उसका नाम था राजा भोज और भोज ने अपनी राजधानी में सरस्वती मंदिर का निर्मान कराया था किसने सरस्वती मंदिर का निर्मार कराया था ये कराया था भोज ने और ये मंदिर कहां पर है ये मंदिर है बोपाल में और इस मंदिर के परिसर में संस्कित विद्यान ने भी खोला गया था और राजा भोज के सासन काल में धारा नगरी एक नगरी थी इनके काल में राजा भोज के काल में नगरी थी धारा नगरी ये क्यों फेमस थी ये थी विद्या एवं विद्यानों का ये पर्मुक केंद्र भोज ने चितोण में तिरी भूवन नारण मंदिर का निर्मान कराया और भोशपुर नगर की स्थापना राजा भोज ने की थी भोशपुर नगर की स्थापना किस ने करी थी तो ये करी थी राजा भोज ने परमारवन्स के बाद तोमरवन्स का उसके बाद चाहमानवन्स का और अंतितै उन्नीस सो स्वरी बारा सो सत्तानवे इस्वी में अलाउदिन खिल जी के सेनापती नसरत खां और उलुग खां ने मालवा पर अधिकार किया अभी देखिए इसमें जो ये टॉपिक था परमारवन्स इसमें केवल आपको क्या कर आद रकना है संस्थापक उपेंद्र राज कैपिटल धारा नगरी राजा भोज का संबन था बोपाल से और भोशपुर नामक जील का निर्मान कराया राजा भोज ने और उसके बाद हम ब करनाया था सरस्पती मंदिर और धारा नगरी किस किस चीच के लिए फेमस ही यह थी विद्या एवं विद्यानों का परमुक केंद्र उसके बाद आपको याद रखना है कि तिरी भूवन नारण मंदिर भोज ने कहां पर इसका निर्मान कराया था तो उसका निर्मान कराया था चित्तोड में और भोजपुर नगर के स्थापना किस ने करी थी राजा भोज ने बस इतना है आपको इसमें याद रखना है आगे हम बात करते हैं चंदिर वंस के बारे में कि परतिहार सामराजीय के पतन के बाद बुंदिर खंड की भूमी पर चंदिर वंस का स्वेत राजनेतिक इतिहास प्रारंभ हुआ बुंदिल खंड का प्राची नाम क्या है देखिए बुंदिल खंड का जो प्राची नाम है वो है आपका जिजाक भुक्ति और चंदिर वंस का संस्थापक कौन था इसका नाम है ननुक और इस्थापना कप करी गई थी 1831 में और बात करते हैं इसके कैपिटल की इसकी राजधाने की तो इसकी राजधाने थी खुजराओ और प्रारंभ में इसकी राजधाने कुछ और थी जिसका नाम था कालिंजर या फिर महोबा आपसे एक्जाम में यहाप यह पूछता है कि चंदेर वंस के संस्थापक कौन थे तो याद दखना है आपको यह और उनकी प्रारंभ में या पर्थम राजधानी क्या थी उसका नाम क्या है आपको उप्शन्स चार देगा चारों में आपको खुजराओ मिलेगा और कालिंजर भी मिलेगा या आपको मिल सकता है महोबा तो आपको याद दखना है कि वो क्या पूछ र इहां से हम थोड़ा आगे बढ़ते हैं जो important point है उसके और बढ़ते हैं कि यसो वर्मन के बारे में हूँने बात करे कि संदेलवंस का पर्थम स्वत्यांत्र इहां सबसे पर्तापी राजा कौन था यसो वर्मन अब हम इसके आगे बढ़ते हैं कि यसो वर्मन नहीं कन्योश पर आक्रमन कर परतिहार राजा देवपाल को प्राजित करा भाराया उसको और उससे एक विश्णू की परतिमा उसको प्राप्त होई थी जो उसने इस्थापित करी कहां पर खजुराहो के विश्णू मंदिर में एक्जाम में आपसे ये पूछता है कि यसो वर्मन ने कहां से विश्णू की प्रतिमा प्राप्त करी थी तो आपको याद अखना है कन्योश पर आक्रमन करा था उस समय और उस समय वहां के राजा जो थे वो थे राजा देवपाल उनको हराया था और वो मुर्ती इस्थाप विश्विनात एवं वैदनात मंदिर का निर्माण कराया और कंदर्या महादेव मंदिर का निर्माण धंग देव द्वारा 999 में किया था देखे आपसे पूछता कि वैदनात मंदिर का निर्माण किस ने कराया था ये कुश्चिन कई बार पूछा गया है तो आपको याद अगे बढ़ते हैं भड़क है अगे आगे बते हैं देखिए धंग याद करते हैं उनको याद करते हुए उनकी पुजा करते हुए उनकी पूजा करते हुए अपने सरीर का त्या heroin किया ठीक है धंग ने क्या करा गंगा जमना के संगम में सिव की अरादना करते हुए अपने सरीर का त्याग किया तो गंगा जमना के संगम में किसने अपने सरीर का त्याग करा उसका नाम था धंग और वो किसकी अरादना कर रहा था किसकी पूजा कर रहा था वो कर रहा था सि की ठीक है देखिए आगे और भी जो पॉइंट है उसके बाद चंदेल विद्याधर तो ये सब पॉइंट इतने इंपॉर्टिन नहीं है तो मैं इसले इस पॉइंट को स्किप करूँगा मैं केवल उन्हीं टॉपिक के बारे में डिसक्स कर रहा हूं जो आपके एक्जाम में क कि चंदेल सासक किर्ती वर्मन की राज्य सबाब में रहने वाले कृष्ण मिस्त्र ने परबोध चंद्रोद्या की रचना की थी इन्होंने महुबा के समीप किर्ती सागर नामक जलासे का निर्मान किया था किर्ती सागर नामक जलासे का निर्मान किसने करा था और कहां करा आगे हम बात करते हैं देखिए अल्ला उदल नामक दो सेना नायक पर्मिर्द देव के दरबार में रहते थे जिनोंने पित्विराज चोहान के साथ युद्ध करते हुए अपनी जान गवाई थी अगला जो पॉइंट है वो ये है कि चंदेल का अंतिम सासत कौन था उसका नाम क्या है तो उसका नाम था परम्रिदी देव ने 1202 में कुतुब दिन अभग की अधिनता सुईकार कर ली इस पर उसके मित्र अजय देव ने उसकी हत्या कर दी आगे बात करते हम सौलंग की वन्स के बारे में अथवा या फिर गुजरात के चालुक के सासक के बारे में देखे सौलंग की वन्स के बारे में बात करे जा है तो संस्तापक कौन थे हमको यह याद रखना है संस्तापक थे इनके मूल राजपर्थम और इनकी राज़ाने थी अनहिल वाड और मूल राजपर्थम सैव धर्म का अनुवाई था भीम पर्थम के सासनकाल में महमूद गजनी ने सोमनात के मंदिर पर आकरमन किया भीम पर्थम के सामंत बिमल ने आबू परवत पर दिलवाडा का परसिद जहन मंदिर बनवाया था तो ये नाम आपको याद अखना है भीम पर्थम के सामंत बिबल ने आबू परवत पर ठीक है ये कहाँ पर है ये है राजिस्तान में ठीक है तो दिलवाडा का परसिद जैन मंदिर बनवाया था आगे हम बात करते हैं कि सौलंकी वंस का पर्थम सक्ति सली सासक कौन था उसका नाम क्या उसका नाम था जैसिंग सिद्धिराज और परसिद जैन विद्यान हेम चंद जैसिंग सिद्धिराज के दरबार में था आगे हम बात करते हैं माउंट अबू परवत जैसे कि मैंने आपको बता है राजिस्तान में है ये को क्या करा एक गजा रोही मतलब की हाते की परतिमा के ऊपर उन सभी अपने सातों पुर्वजों को डादा वादा इन लोगों को बिठा करके रखा तो आज भी अगर आप जाते हैं राजसान जैसे एरिये में मांट अबू में जाते हैं तो वहाँ पर आपको इस टैप मंदिर का निर्माड सौलंकी राजाओ के सासनकाल में हुआ था और सिद्पूर में रूद्र महाकाल के मंदिर का निर्माड जैसिंग सिद्राज ने किया था सौलंकी सासक कुमार पाल जैन मतान हुआई था वह जैन धर्म के अंतिम राज के परवर्तक के रूप में परसिद हुआ और सौलंक की विंस का अंतिमसासक कौन था तो ये थे भीम दिती है याद रखे गा भीम सेकेंड हम बात करते हैं कि भीम सेकंड के एक सामंत लवण परसाद ने गुजरात में बघिर istag लेक्षापन करी बहीं सेकेंड के एक सामन तिलवन परसाद में गुजरात में करी थी बगहिल वंस की स्थापना और बगहिल वंस का करण सेकेंड गुजरात का अंति महिंदु सासक था और इसने अलावदिन खिलजी की सेनाओं का मुकाबला किया था आगे हम बात करते हैं देखें कलचूरी च सक्तिसाली सासक गंगे देख था और जिसने विक्रामाधित्य की उपादी धरन किये थी पूर्व मध्यकाल में स्वान सिक्कों के विलुप्त हो जाने के पश्यात इन्होंने सरपर्थम इसे प्रारंब करा था आगे अगला जो पॉइंट है वो है कल्चूरी वंस सबसे महा सासक जो था वो था आपका करणदेव कल्चूरी या चेदी राजवनस का सुपसे महा सक्तिसासक कौन था उसका नाम क्या था उसका नाम था करणदेव जिसने कलिंग पर विजय प्राप्त की और तरी कालिंगा दीपती की उपादी धरन करी पर सिद्गवी राज सेखर कुल चूरी के दरबार में ही रहते थे अगला जो वंस है वो है आपका सिसोधिया वंस सिसोधिया वंस कुछ खास नहीं है इसमें बताने के लिए लेकिन फिर भी हम बढ़ेंगे कि सिसोधिया वंस के सासक अपने को सूरिया वंस से कहते थे कौन से वंस के सासक अपना आपको सूर्य वंस ही कहते थे तो वो थे सिसोद्य वंस और सिसुर्य वंस का सासव जो था मेवार पर सासन करते थे और मेवार की राजधानी थी उसमें चितोड और अपनी विजय के उपलक्षय में विजय इस्थम का निर्मार कराया था ठीक है विजय इस्थम का निर्मार किस ने कराया था ये आपको याद अखना है राणा एवं अब्रहायम लोदी के बीच में खतुली का युद किस किस के बीच में लड़ा गया था तो आपको याद एकना है राणा सांगा एवं अब्रहायम लोदी के बीच में कब किस वर्स तो ये लड़ा गया था आपका 1518 इस्वी में देखिए अब हम बात करते हैं मद्देकाली भारत की देखिए इस वीडियो में मैं कवर करूँगा देखिए भारत पर अर्बो का आकरमन जैसे कि आप देख रहे हैं उसके बाद में डिसकस करूँगा आपसे महमुद गजनी के बारे में कि उसने क्या करे करे थोड़ा उसके बारे में मैं आपसे डिसकस करूँगा उसके बाद में बताऊंगा आपको महमद गऊरी डाषू कि बारे में जब उसने ठाएं का युद्करा था चंद्राबार देखते हैं आगे हम कितना कवर कल पाते हैं यह आप आप इस वीडियो को ब भád अैंद में अप लां पीक देखे मुहममद बिन कास्यम के नेततों में अरबों ने भारत पर पहला सफल आकरमण किया अरबों ने सिंध पर 712 एश्में में विज़ाप्राप्त करी और अरब आकरमण के समय सिंध पर दाहिर का सासन था अरब का जब आकरमन हुआ भारत में उस सिंद्र पर दाहिर का सासन था और भारत पर अरब वासियों के आकरमन का मुख्य जो एम था देखे भारत पर जो अरबों ने जो आकरमन कर रा था उसका एक मेर एम था केबल धन दौलत तूटना तरथा इसलाम धरम का परिचार और परसार करना देखे यहां से अपके एक्जाम में एक क्षोशन काफी पर पुछा जाता है आपके SSC एक्जाम में खास्तोर पे आपका MTS का एक्जाम होगा उसमें सीजर के एक्जम दोनों में पूछ जाएगा कि भारत पर अर्बो का आक्रमत का मुख्य उदेश्य क्या था उनका एम क्या था एम तो नहीं बोलेगा आपसे बोलेगा उसका क्या उदेश्य था क्या उनकी मंसा थी क्या उनके इच्छा थी तो उनकी में जो इच्छा थी वो थ तो आपको दोनों भी फोकस करना है एम था इसका धर्म को लोटना या फिर अपना इस्तलाम धर्म का पढ़िचार करना ठीक है यहां से केवल एक ही कोशन से बनता है आपका भारत पर अरबो का आकरमणक के सेक्षन से आगे हम बात करते हैं मेहमुद गजनी के बारे में की अल्पतगेन नामकी तुर्क सरकार गजनी सामराज्य का संस्तापक था अल्पतगेन का गुलाम तथा धमाद कौन था उसका नाम क्या था उसका नाम था सुबुक्तगेन मेहमुद गजनी सुबुक्तगेन का पुत्र था अपने पुत्र के काल में गजनी खुरासान का सासक था ठीक है अपने पीता के सासनकाल में ठीक है ना अपने पीता के सासनकाल में वो कहां कर सा सकता वो था आपका खुरासान का मेहमूद गजनी 27 वर्थ की अवस्ता में 997 एस्वी में गद्धी पर बैठा था एक उपादी दी थी एक नहीं बर्कि उसको उपादी मिली थी दो आप याद रखेगा दो उपादी दोनों उपादी कौन से थी एक का नाम था यमीन उद्दोला यमीन उद्दोला और सेकेंड उपादी का नाम था वो था आपका यमीन उल्मिलहा यमीन उल्मिलहा आपसे एक करते हैं कि महमूद गजनी ने सरवाधिक भारत पर आक्रमन करा था ठीक है और ये सीजेल में कई बार पूछा बेगिया है कि महमूद गजनी ने भारत पर कुल कितनी बार आक्रमन करा तो आपको याद अखना है 17 बार 17 टाइम्स आगे महमूद गजनी ने भारत पर जो पहला आक्रमाद करा था, वो कप करा था? 1001 इस्वी में आपको यह जो वर्स याद अखना है, यह वर्स काफी अच्छा है कि कही हम जाते हैं साधिजी बिया में किसी की मारिजी में, तो हम वहाँ, वहां पर टीका लगाते हैं, तो वहां, अम टीका भारत पर आक्रमर करा था, एक हजार एक इस्वी में, और यह है आक्रमर साही, राजा जैपाल के विरुद दिद था, इसमें जैपाल की पराजे हुई, महमुद गजनी ने भारत पर, अधिपत्य अपना इस्तापित कर लिया, अपना सामर जवार स्तापित कर लिया, और यह कब करा था, यह कब करा था, तो यह करा था आपका, 1001 इस्वी में, महमुद गजनी का, 1008 इस्वी में, नगर कोट के विरुद, हमले को, मूर्तिवाद के विरुद, पहली महत्पूर्ण जीत बताई गई है महमुद गजनी ने थाने सरके चक्र स्वामीन की कास्य निमित आदम कद परतिमा को गजनी भेज कर रंग भूमी में रखवाया ठीक है आप याद रखना कि चक्र स्वामीन की ये मोर्ति थी ठीक है कास्य से बनी थी और आदम कद परतिमा को गजनी भेज कर रंग भूमी में रखवाया अगला जो पॉइंट है वो है महमुद गजनी का सबसे चर्चित जो आकरमण है वो है एक हजार चौबिस में उसने एक आकरमण करा था सोमनात मंदिर जो कहां पर है सोराष्ट पर हुआ इस मंदिर की लूट में उसे बीस लाक दिनार की संपत्ती हाथ लगी ग्रीन से मैंने इसको हाइलाइट कर रखा है कितनी संपत्ती इसको प्राप्त हुई तो इसको संपत्ती प्राप्त हुई बीस लाक दिनार ठीक है और सोमनात की रक्षा में सहता करने के करण अनहील वाड़ा के सासक पर महमूद ने आकरमन किया सोमनात मंदिर लूटा उसने और लूट कर ले जाने के करम में महमूद पर जाटों ने आकरमन किया था महमूद के ऊपर जाट जो लोग थे उन सब ने उसके ऊपर आकरमन किया और कुछ संपत्ति उससे लूट ली मतलब महमूद गजनी ने जो ये करा था दिनार प्राप्त करी थी मंदी लूटा था तो जाटो ने उसके उपर धावा बोल दिया और उससे कुछ संपत्ति चीन ली महमूद गजनी का अंतिम भारतिय जो आकरमण था आखरी जो उसका आकर में महमूद गजनी की डैथ कब हुई 2030 में इसके डैथ हो गई और अलबरुनी, फिर्दोसी, उत्वी तथा परुखी महमूद गजनी के दरबार में रहते थे यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट जो नाम है वो है आपका अलबरुनी किसके दरबार में रहता था आपसे यह कई बार पोचा गया अग्जाम में तो यह नाम आपको याद अखना है अलबरुनी यह था महमूद गजनी के दरबार में रहता था देखिए इस में से मैं आपको दुबारा कुछ रिपीट करां चाहूँगा मद्दे काली भारत में से भारत बर अरब वासियों के आकरमन का मुख्य जो एहम था धन को लूटना और इसलाम धर्म का परिचार करना ठीक है और गजनी समराज्य का संस्थापक था मतलब अल पतगीन नामक एक तुर्क सरदार था जो क्या था गजनी समराज्य का संस्थापक था ठीक है उसके बाद जो इंपार्टिन वर्ड वर्ड है वो है आपका खुरासान ठीक है अपने पिता के काल में घजनी खुरासान का सा सकता और 27 वर्ड के अवस्ता में ये 1997 मतलब 997 स्वी में गद्य पर बैठा था इसको दो उपादी प्राप्त थी एक तो थी यमीन उद्दौला और सेकिन करने वाला जो भारत पर जिसा सकता है तो कमूद घजिंए और जो लास्त जो आक्रमंड था वो इसने करा था शइस संस से अधिय ने 1027 दो पेखिंगे तो क terrain अब हुमने एक पॉंँट हमने यह भी देखा कि सोम्णाथ मंदिल के बारे में किसले सको लूटा कितने इसको तूपते इसके पराप वह संखेह वह संख्याग है 20 लाक दिनार किष्टी समपति इसके हाथ लगी यहाश लाप दिल से लूटी है ठीक है बस इतने ही important point आपको यादते हैं अब हम बढ़ते हैं फिलाल मुहम्मद गौरी के तरफ कि मुहम्मद गौरी या फिलाल मुहम्मद गजनी के आधिन एक छोटा सराज्य था एक हजार 153 या फिलाल इसमी में सहाब उदीन मुहम्मद गौरी गौर का स ऐा था इहां का सासक भीम सैकंड और गौरी को बुरी तरह से प्रास्त किया था ठीक है या दखना प्रास्त किया था उसके बाद करते हैं देखी य वार के में आपको शायद धंग से दिखना रहा हो कि तराइन का पर्थम वार कब हुआ था तो मैं थोड़ा सा इसको जूम करना चाहूंगा यह जूम कर लिया आई होप आपको अच्छे से के लिए हो रहा होगा अब हो रहा होगा ठीक है देखे तराइन का जो पहला वार हुआ था वो हुआ था 1191 में किस किस के बेच में हुआ था गौरी एवं पिर्थिविराज चौहान के बेच में और इसका रिजल्ट का निकला इसका रिजल्ट ये निकला कि पिर्थिविराज चौहान इसमें विजय हुआ फिर उसके एक वर्स बाद में सेकिन वार हुआ ग्यारा सो तिरानवे में अब पहला जाद रखेए पहले में आप एक वर्स जोड़ दीजिए सेकिन वार दुबारा हुआ दोनों की बीच में सेम हुआ लेकि इस बार क्या हो गया गौरी जो रहा वो विजय रहा ठीक है प्रिश्वी राद चोहान विजय हुआ दुबारा से उसने गौरी ने अपने सस्त्र उठाए 1192 में दुबारा से उसने तराइन का दिती एयुद प्रारम करा और उसमें गौरी विजय की विजय हुई ठीक है और चंद्रावार का जो जुद होता था वो हुआ था ग्यारा स 1294 में गौरी एवं जैचंद के बीच में और परिणाम क्या रहा गौरी की विजय हुई ठीक है अब देखे बात करते हैं कि मौहमद गौरी भारत की विजयत परदेशों पर सासन का भार अपने गुलाम सेनापतियों को सौंपते हुए गजनी लोट गया उसने बोला कि मैं समान लेंगे राजी अब मैं यहां से जा रहा हूं ठीक है और मौहमद गौरी की हत्या हुई कब हुई बारा सो चैस वी को यह हत्या आप से पूछ लेता है हत्या कब हुई थी तो आपको याद रखना है बारा सो चैस वी को देखें अब हम बात करेंगे सलतनत काल गुलाम वंस के बारे में गुलाम वंस की स्था अपना करी थी बारा सो चैस वी में कुतुब दिर अबक ने वह गौरी का गुलाम था कुतुब दिर अबक किसका गुलाम था यह था गौरी का गुलाम और कुतुब दिर अबक ने अप आपसे वर्स जरूब उसकता एक्जाम में आपको याद रखना है 1206 में और कुतुब इदिन एभक की अपनी कैपिटल किया थी इसकी कैपिटल थी राजधानी थी लाहूर और कुतुब मिनार की नीव जो रखी थी उसकी जो फाउंडेशन जो हुआ था उसका जो नीव रखी थी उसका बेस बनाया था वो बनाया था कुतुब इदिन एभक ने आपसे देखे यहां से कुशन जरू पूछता है कि कुतुब मिनार की नीव किस ने रखी थी उसका नाम बताइए तो आपको या रखना है कुतुब मिनार की नीव रखी थी कुतुब इदिन एभक ने दि और कुतुब दिन एबक को लाक बक्ष लाक बक्ष मतलब लाको का दान देने वाला ठीक है ये इनसान क्या था ये दानी बहुत था गरीबों की बहुत सेवा करता था गरीबों को बहुत दान देता था छुल डिवातों पर लाको को क्या करता था लुटा जेता था गरीबों के विवस्वित धहले को द्षस्त करने वाला एहवक का सहय कौन था आहीसका नाम किया थ विख्टिहार क में था क्या भाकतीहार घिलजी इसने तो आगे हम बात करते हैं ऍथा अगे हम की जो डैभाय थी वही थी बाला सुद्धिस्वी में चोगान खेलते समय, ठीक है चोगान मतलब पोलो खेलते समय आपसे एक्जाम में पूस्ता है कि चोगान खेलते समय किसकी डैथ हुई थी तो शेल जो हुई थी वह थी एहबक की और कब हुई थी 1210 में तो आपको दोनों ही वर्ड याद अखने है चोगान खेलते समय 1210 इस्वी में एभग की डैत हुई थी और इसे दफनाय कहां गया था इसे दफनाय गया था लाहूर में एभग का उत्रदिकारी आराम शाह हुआ था जिसने सिर्फ आठ महीने तक सासन किया और आराम शाह की हत्या करके इल्टु तमीज 1211 इस्वी में दिल्ली की गद्धी पर बैठा इल्टु तमीज 1211 इस्वी में दिल्ली की गद्धी पर किसकी हत्या के द्वारा बैठा था किसकी हत्या करके बैठा था तो ये था आराम शाह आगे हम बात करते हैं, देखें, देखें, इल्तुतमीज तुर्किस्तान का इल्बरी तुर्क था, जो अेबक का गुलाम एवं दामाद था, ठीक है, आईबक की डैत के समय वह बदाईयों का गवर्नर था, बहुत अच्छा कोश्चन से देखें, इल्तुतमीज जो तुर्किस तरफ्तान का इलबरी तुर्क था ठीक है जो एबग का तो गुलाम ठाव और उसका दमाद भी था लेकिन एबग की डेट के समय वह तो वह कहां का गवर्नर था तो वह गवर्नर था आपका बदायों का इलटी समय लाहूर से राजधानि का इस्तानांत्रिक करके दिल्ली लाया ठीक है लाहोर से राजधानी को चेंज करा और वो क्या बनाए उसने कैपिटल उसने बनाए दिल्ली और इल्टु तमीज पहरा सा सक था जिसने 1239 इस्वी में बगदाद के खलीफा से सुल्तान पत की बैदानिक सुक्रिती प्राप्त की और इल्टु तमीज के डाद कब हुई नाम था रुकु नदीन फिरोज गदी पर बैठा वह एक अयोग्य सासर था ठीक है वो पड़ा देखा नहीं था बेको अनपर था उससे कोई नालेज नहीं थी युद्ध के बारे में इसके अलपकालीन सासन पर उसकी मा शाह तुरकान चाही रही मतलब की नाम को तो बेटा बैठ गया सीट पर ठीक है इसके बाद में लेकि उसको जुद्ध के बारे में कोई भी नालेज नहीं थी लेकिन उसकी मा ने ठीक है पूरा राजपार्ट समाला जुद्ध की पूरी रूप नेखा जो बनती थी वो समाली सेनापती से जो भी डिसकस करती थी वो उसकी मा करत और यह जान रहुँ तो आ याद करियेगा तुरकान चाहई तर्क का नाम का सी यbab पर को अबातने प्रेशान 와 की अंड़ी त्रकित करने रुगून दिन को रस revelation पर आसिन किया ठेक है इस प्रकार रजिया बेगम परत्थ मुस्लिम सासी का महिला थी जिसने सासान के बादोरों that actually यह जो रजिया बेगम थी यह इल्टी। तमेस की ही पुत्री थी ठेक है इदा मिसकर पुत्र था जो उसकी मृत्त्व के तो इसके पुत्री स्याज़ा समझज़ा रहें तो इसको बेठाते हैं हम घद्दीबा ठीक है तो याद अखिएगा रजिया बेगम पर्थम मुस्ली महिला सासक थी जिसने सासन की बागदोर समा ली आपसे घुजामे ये पूस्ता है कि पर्थम मुस्लिम महिला सासा का नाम बताई एक कौन था ठीक है तो अब रजिया ने क्या गरा रजिया जैसे ही गद्धे पर बैठी जैसे उसने सासन की बागड़ोर समाली उसने सबसे पहले परदा पर्था का त्याब करा तो परदा परदा अगर हो गी तो महिला यूँद इन ही जैता था तो उसने साब सब ये कहा कि अब से हम लोग परदा परदा का त्याब करेंगे तता पुर्सो की तरह हम क्या करेंगे चोगा पहनेंगे जैसे कि बड़ा कुर्था होता है पजामा होता है तो इस ट्रप को बोलते हैं चोगा पहनेंगे उसको बोलते है काबा तथा छुलहा मतलब टोपी प huge पहन कर राज़ दरबार में खुले मुंचे यह जाने लगी ठीक है यह पहली महिला जो थी पड़धा मुस्लिम महिला थी और इसने से पहले पड़धा पड़धा कुत्या करके पूर्सो की तरह नौमली जो होता है चोगा पहन करके और टोपी सर पहन करके राद द्रबा में खुले मुझ जाने लगी ठीक है रजिया ने मलिक जमालुदीन याकुत को अमीर आखुर मतलब घोड़े का सरदार निक करा घोड़े का सरदार कौन था तो ये था आपका मलिक जमालुदीन याकुत ये इसका नाम था जो घोड़े का सरदार था आगे बात करते हैं देखिए गैर तुर्के को सामंद बनाने के रजिया के परियासों से तुर्की अमीर विरुद हो गए और उसे बंदी मिना कर दिल्ले की गद्धी पर मुहीर जुदीन बहरा मिशाग को बैठा दिया गया अब रजिया की जो मैरिज हुई इसके पती का नाम क्या था इसका पती का नाम था अलतुनिया बहुच्छा नाम है अलतुनिया लेडिस जाता नाम लगता है लेकिन आप नाम याद रखेगा रजिया की साधी हुई थी अलतुनिया के साथ और इससे साधी करने के बाद रजिय किया लेकिन वे क्या रही वे ऐसा फल हो गई लेकिन रजिया की एक डैथ हुई रजिया की हत्या करी गई यह कुशिंस काफी इंपॉर्टेंट है आप इसको द्यान से देखेगा रजिया की जो हत्या करी गई थी वो करी गई थी 13 अक्टूबर 1240 इस्वी को डाकूओ के द्वारा कैथल के पास करी थी ठीक है ना रजिया की हत्या कब और कहां पर होई थी आप से एक्जाम में यह पूछ सकता है तो आप याद अखेगा 13 अक्टूबर 1240 इस्वी को कैथल में ठीक है बहरम सा को बंदी बना कर उसकी हत्या मई 1242 इस्वी में कर दी गई बहरम शा के बार दिल्डी का सुल्तान अलाओदीन मसूद शाह 1242 इस्वी में बना लेकिन बलबने सर्यंत्र के द्वारा 1246 इस्वी में अलाओदीन मसूद साह को सुल्तान के पत्से हटा दिया ठीक है और नसरुदीन महमुद साथ को सुल्टान बना दिया देखे पहले ऐसी होता था कोई सुल्टान बनता था कोई आपस में रंजिस होती थी युद करते थे, राजा को मार देते थे या रस्ते में उसकी हस्तिया करा देते थे ठेक है ना, क्योंकि कहते हैं प्यार और जंग में सब कुछ जायज होता है पिछली जो जंग होती थी, उसमें सब कुछ जायज था अब हम बात करते हैं बल्बन ने अपनी पुत्री का विवाद जो करा था वो किसके साथ करा था, वो करा था नसरुदीन महमुद के साथ में बहुत प्यारा कोश्चन्स है कि बल्बन ने अपनी पुत्री का विवात इसके साथ कराया था उसका नाम क्या था उसका नाम था नसुर दिन महमूद आगे हम बात करते हैं देखिए बल्बन का वास्ते लिक नाम क्या था इसका रियल जो नेम था या फिर बच्पन का नाम क्या था वास्तेवी नाम क्या था तो इसका नाम था बहो दिन वह इलतुतमीज का गुलाम था तुर्कान ए चिहल गानी का विनास किस ने किया था तो यह करा था बल्बन ने, याद रखेगा मैं अगर रिपीट कर रहा हूं कि तुर्कान ए चिहल गानी का विनास बल्बन ने किया था और बल्बन 1266 एसेव में ग्यासुदीन बल्बन के नाम से दिल्ले की गद्दी पर बैठा था कौन ग्यासुदीन बल्बन के नाम से दिल्ले की गद्दी पर बैठा था तो यह बैठा था बल्बन, बल्बन का एक अन्ये नाम क्या था ग्यासुदिन बल्बन कब बैठा था 1266 में तो आपको ये तीनों चितर याद अठनी है एक तो ये वर्स 1266 और सेकिन आपको याद अखना है ग्यासुदीन बलबन के नाम से दिल्ली की गद्धी पर बैठा था ठीक है यह मंगोलों के आकरमर से दिल्ली के रक्षा करने में सफल रहा राज दरवार में सिजदा एवं पैबोस पर था की सुरुवात बलबनने की थी ठीक है सिजदा और पैबोस पर था की सुरुवात किसने करी थी तो यह करी थी बलबनने आगे बढ़ते हैं देखिए बल्बन ने फार्सी रीती रिवाज पर अधारी नवरोज उत्सव का प्रारम्ब करा था ये एक फैस्टिवल था तो ये फैस्टिवल नवरोज उत्सव का प्रारम्ब किस ने किया था तो ये करा था बल्बन ने देखिए अगला जो पॉइंट है वो है कि अपने विरोधियों के परती बलबन ने कठोर लोह एवं रक्त के निती का पालन किया था और नसरुदीन महमूद ने बलबन को उलूंग खा के उपादी परदान की थी ठीक है नसरुदीन महमूद ने बलबन को ये उपादी दी थी ठीक है उलूंग खा के उपादी किसको प्राप्त थी तो ये थी बलबन को और किस ने दी थी ये दी दी थी नसरुदीन महमूद ने आगे बात करते हैं देखिए बलबन के दरबार में फार्सी के परसिद कवी थे अमिर खुसरो एवं अमिर हसन अमिर खुसरो फार्सी के परसिद जो कवी थे किसके दरबार में थे तो ये थे बलबन के याद लखेगा, दोनों नाम काफी famous है अमेर खुषरो और अमेर हसन अब हम बात करते हैं, गुलाम बंस का अंतिम सासक कौन था उसका नाम क्या था, उसका नाम था सम्मदीन कैमुर्ज याद लखेगा सम्मदीन कैमुर्ज, काफी अच्छा नाम है यह और काफी important नाम है बच्चो आज के इस वीडियो में बस के वले इतना है आगे हम वीडियो में बात करेंगे कुछ नए topic के साथ में देखिए यह जो वीडियो में लेकर आ रहा हूं आपके सामने यह page by page है कोई भी page इसमें skip नहीं है और देखिए देखिए करके मैं science भी cover करूँगा geography भी cover करूँगा लेकिन एक series के साथ ही मैं खतम करूँगा जैसे यह book चलती रही आगे वैसे वैसे वीडियो आपके बनते रहेंगे आपका science का topic होगा या फिज़ जोगरफी का topic होगा वो इस book के recording ही आपको मिलेगा तो इसी के साथ मैं लेका आप सहल भी दा अगर आपको यह video पसंद आया हो तो प्लीज को like करिएगा और आपको जो भी friend competition के त्यारी कर रहे हैं उन तक इस video को share जरूर करिएगा bye bye take care and all the best